Hello guys, welcome back to my YouTube channel Arti Lal blog. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं Baby Body massage oil, जो कि बहुत फ़ायदेमंद होता है बच्चे के लिए, जिनको पंजरा मारता है, सर्दी, खांसी, जोड़ में दर्द, जिसको सांस फूलने का प्रॉब्लम है जो बच्चा को, उसमें रामबाण काम करता है। तो हमने सोचा विंटर का सीज़न है तो आप लोग के साथ शेयर करें। तो हमने क्या क्या लिया है वो सब हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने लौंग लिया है, हींग, लहसुन, ये अजवाइन है, दो चम्मच अजवाइन लिया है, ये अदरक है, हम अच्छे से छील कर ले लिए हैं धोकर। ये सरसों का तेल है, तो हम ये सब डालेंगे। ये तेल बहुत फ़ायदेमंद होता है गाय, तो आप लोग भी ज़रूर इस तेल को बनाइए और अपने बच्चे को लगाइए। और ये तेल बहुत गर्म भी होता है, तो बच्चे को आप दो ही बार लगाएं, शाम सुबह। तो, तो हमने सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से ले लेके अच्छे से अदरक को कूट लिए हैं, लहसुन को भी अच्छे से कूटेंगे, लौंग को भी हल्का सा दरदरा सा कूट लेंगे। तो हमने सारे चीज़ कूट लिए हैं। तो अब हम कढ़ाई को गर्म होने देते हैं। कढ़ाई को आप अच्छे से गर्म होने दें और इसमें तेल डालेंगे। तो तेल में अच्छे से उबाल आने दें, खूब अच्छे से धुआं उठने लगे तेल में, तभी इसमें कुछ भी डालिएगा, नहीं तो तेल में झाग बनने लगेगा और तेल उबलने लगेगा। तो गाय आ जिनको जोड़ का दर्द है तो उसमें भी लगा सकते हैं। विंटर का सीज़न चल रहा है तो जैसे लोग बाहर जाते हैं तो पैर में लगा लें तो गाय ठंडा का असर नहीं होने देता। इतना अच्छा मतलब ऑयल है। आप लोग भी एक बार ज़रूर मेरे बताए हुए रेसिपी से इस तेल को बनाएं और अपने बच्चे को लगाएं। जिनके बच्चे छोटे होंगे वो माँ ज़रूर बनाएंगे ये तेल और लगाएंगे और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो I hope कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ आप लोग मेरा भी वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो हम इसे अच्छे से पकाएंगे, खूब अच्छे से, जितने भी इंग्रेडिएंट्स अच्छे से लाल हो जाना चाहिए, कुछ इस तरह से। देखिए यह भी और पकेगा। तो आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना होगा, जिस कढ़ाई में आप सब्जी बनाते हो कढ़ाई में तेल ना बनाएं, नहीं तो बच्चे के बॉडी में जलन हो सकता है। हम इसे गैस बंद कर पूरा ठंडा होने देते हैं। हम इसे अच्छे से ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम छानेंगे। तो देखिए ठंडा हो गया है।
तो अब हम इस तरह से बर्तन, साफ़ बर्तन ले लेंगे तो हम इसे अच्छे से छान लेंगे। ये गाय एक बार आप दो लीटर या ढाई लीटर का बना के रखते हैं तो ये सालों साल चलता है, ये ख़राब नहीं होता। तो हमने सारे तेल को छान लिए हैं। तो अब हम अच्छे से साफ़ कंटेनर में हम इसे डालकर देखिए, आपके पास शीशा का है तो शीशा में डालिए और अच्छा रहेगा। यहाँ पे हमने इस कंटेनर में डाल रहे हैं तो हम इसे डालकर साफ़ कंटेनर होना चाहिए। तो हमने सारे तेल इसमें डाल देंगे और इसे जब बच्चा को आपको लगाना है तो आप इसे हल्का गुनगुना करके बच्चे के बॉडी में अच्छे से मालिश कर दीजिए। ये बहुत गर्म तेल होता है, हम बार बार बोल रहे हैं, इसे दो ही बार मसाज करें बच्चे के बॉडी में। कभी भी सर्दी, खांसी या पंजरा मारने का शिकायत नहीं होगा। गारंटी के साथ बोल रहे हैं क्योंकि बहुत फ़ायदेमंद तेल है।